टेक्नोलॉजी के इस नए युग में अगर आप साइकिल के बारे में वही पुराने विचार रखते हैं तो भाई प्लीज़ आप उनको चेंज कर लीजिए, क्योंकि साइकिल ने अपने आप को पूरी तरीके से ट्रांसफॉर्म कर लिया, ये बदल चुकी है। और अब लोग मोटरसाइकिल और स्कूटर को ख़रीदने से पहले एक बार ज़रूर इन नई ई साइकिल के बारे में सोचेंगे। ये है नई EMotorad की T Rex plus version three. ये एक प्रीमियम ई साइकिल है और ये most affordable premium e cycle है। और इसमें फीचर्स आप सुनिए पहले, 50 किलोमीटर ये एक बार चार्ज होने पर चलती है। और देखिए, सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि जैसे पहले अगर आप साइकिल चलाते थे तो आप ये सोचते थे कि रात में यार कैसे चलेंगे, नाइट राइड आपके लिए सबसे मुश्किल का काम होता था, आपको टॉर्च लेकर चलना पड़ता था। तो अब आपको कोई टेंशन नहीं लेना है, क्योंकि इसमें मिलती है आपको नई एलईडी लाइट। और इसके अलावा जैसे अगर आप पैडल मारने वाले प्रोडक्ट को ही साइकिल कहते हैं तो ये गलत है, क्योंकि इसमें आपको पैडल भी नहीं मारना पड़ेगा, मतलब बिना पैडल के ये ई साइकिल है, चल सकती है। अब नेक्स्ट फीचर्स की बात करें तो इसमें आपको मिलती है इंटीग्रेटेड डिस्प्ले, जिसमें आपको बहुत सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाती है और इसीलिए ये सबसे ज़्यादा हाईटेक टेक्नोलॉजी वाली ये ई साइकिल है। आप यहाँ पर देखेंगे ये इसमें आपको डिस्प्ले मिल रही है, अभी धूप है थोड़ा सा जैसे ये चमक रही है, मैं इसमें दूसरी सीन लगा दूंगा, आप वहाँ पर देख लेंगे। लेकिन शुरुआत करते हैं पहले इसके हैंडल बार से। वाइड और स्पोर्टी हैंडल बार आपको मिल जाता है। यहाँ पर चार चाबियाँ मिलती हैं। क्यों मिलती हैं ये आप जान लें, क्योंकि इसकी जो बैटरी है ना भाई, वो रिमूवेबल है, आप कहीं पर भी चार्ज कर सकते हैं, इतनी इजी टू यूज है। शुरुआत करते हैं, यहाँ पर मैं इसकी स्विच ऑन कर देता हूँ और आप सुनेंगे कि इसमें आपको हॉर्न भी मिल जाता है। तो मतलब आप देखिए, अब इसके अलावा यहाँ पर देखेंगे, इसको मैं स्विच ऑन कर लेता हूँ और यहाँ से स्विच ऑन हो चुकी है। और आप देखेंगे यहाँ पर आपको बैटरी का स्टेटस ये बता रही है और यहाँ पर आपको ये स्पीड बताएगी। और यहाँ से देखेंगे प्लस और माइनस की बटन है, जहाँ से आपको यहाँ पर ये मोड दिखाएगी। वन और नज़दीक करो, two three four five, five pedal assist mode इसमें आपको मिल जाते हैं। और जब मैं यहाँ पर इसी बटन को प्रेस एंड होल्ड करूँगा तो फ्रंट हेडलाइट इसकी जो एलईडी लाइट है वो ऑन हो जाएगी और यहीं से ये ऑफ भी हो जाएगी। और हाँ, मैं आपको बता दूं कि 25 किलोमीटर की जो इसकी टॉप स्पीड है तो उसमें जो इसकी एलईडी लाइट की रोशनी है ना भाई, जो विजिबिलिटी है वो कंप्लीट आपको एकदम मज़ा देने वाली है। जब आप नाइट ड्राइव करेंगे तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। अब मान लीजिए आपने ये सारी चीज़ें देख ली, अब ऐसे आपको ख़राब रास्तों पर चलना है तो कंफर्ट क्या होगा इसके बारे में जानना ज़रूरी है। तो देखिए, इसमें मिलता है आपको टेलीस्कोपिक सस्पेंशन विथ एडजस्टेबल, और वो भी भाई हंड्रेड एम एम के ट्रैवल गैप के साथ। मैं दिखाता हूँ आपको, ये देखिए, ये देखिए, ये ट्रैवल गैप हंड्रेड एम एम का मिल रहा है। और यहाँ पर आप देखो, यहाँ से आप इसके सस्पेंशन को लॉक कर सकते हैं और अब ये काम नहीं करेगा। और अब जैसे ही आप इसको यहाँ पर कर देंगे तो ये काम करेगा। ये देखिए, अब ये काम कर रहा है। और ये देखिए कितने मोड हैं इसमें, और हाँ, एक चीज़ आप और देखें यहाँ पर, जैसे आपने कार में देखा होगा पैडल असिस्ट जो होता है, उसी प्रकार से इसमें आपको देखिए ये जैसे उसमें आपको होता है पैडल असिस्ट, पैडल शिफ्टर जो होता है उसकी तरीके से इसमें दिया गया है।
पैडल शिफ्टर।
ये आप इसमें शिमानो का सेवन स्पीड अल्टस गियर आपको मिल जाता है, जिसमें आपको प्लस माइनस कर सकते हैं और सेवन स्पीड है ये, सात गियर के साथ ये ई Bike ई साइकिल आती है। अभी हम बात करेंगे कि ये दिखती कैसी है। देखिए ये एक स्पोर्टी है, इससे पहले मैंने आपको जो जैसे वो प्रीमियम थी, ये भी प्रीमियम है, बट ये थोड़ा सा स्पोर्टी है। अगर आप देखेंगे हाफ मड गार्ड मिल रहा है, ग्राफिक्स की कोई कमी ही नहीं है। अगर आप यहाँ पर देखेंगे इसके फ्रेम पर 18 इंच का आपको फ्रेम मिलता है, लेकिन आप देखेंगे ग्रे पर ये रेड कलर का स्टिकर है जिस पर EMotorad लिखा हुआ है। यहाँ पर T-Rex+ इस पर लिखा हुआ है और यहाँ पर भी ई एम EMotorad की ब्रांडिंग है, डिस्कवर बियॉन्ड यहाँ पर भी है, पूरा ग्राफिक्स है। और यहाँ पर अगर आप देखेंगे पूरा इसके फ्रेम पर, लेकिन ध्यान आपको यहाँ पर देना है एयरक्राफ्ट एल्युमिनियम, जो एयरक्राफ्ट में एल्युमिनियम का उपयोग किया जाता है वही चीज़ इसमें आपको मिलती है। और यहाँ पर देखें क्राफ्टेड इन इंडिया, भाई साहब ये इंडिया का अपना भाई नशा ही है, इस फ्लैग का, इस कलर का तो नशा ही अलग चीज़ है। और ये अगर आप इसके देखेंगे फ्रंट सस्पेंशन पर, तो यहाँ पर भी आपको ग्राफिक्स मिलते हैं। और पहले आपको मैं डिस्क ब्रेक दिखाऊंगा। देखो अगर आपकी साइकिल 25 की स्पीड में चल रही है तो रुकनी भी चाहिए ना। मैकेनिकल डिस्क ब्रेक मिलती है विथ ऑटो कट ऑफ। जैसे जो इलेक्ट्रिक साइकिल्स होती हैं, जब आप उनकी ब्रेक लगाते हैं तो वो ऑटो कट ऑफ कर देती हैं, कि मतलब वो रुकने का काम करती हैं। तो यहाँ पर आपको मैकेनिकल डिस्क ब्रेक मिल रही है। और अगर आप टायर देखेंगे भाई तो टी रेक्स पहले तो इसके यहाँ पर देख लें C S T B F T, ये इस वाइट कलर से लिखा हुआ कितना अच्छा लग रहा है। 27.5 इंच वाले टायर हैं, 26 का भी अवेलेबल है, 29 का भी अवेलेबल है। और ये जो आप देख रहे हैं रिम ना भाई, ये जैसे डबल वाल वाली एल्युमिनियम एलॉय वाली रिम है, जो परफॉर्मेंस के मामले में नंबर एक कही जाती है। तो यहाँ पर आपको सारी चीज़ें एकदम परफेक्ट मिल रही हैं और बाकी सारी चीज़ें मैंने आपको दिखा दी। अभी मैं एक बार पीछे से आपको दिखाता हूँ कि जब आप इसको रात में चलाएंगे तो इसमें एलईडी बैकलाइट तो होना ही चाहिए ना भाई। ये आप देख लें यहाँ पर, ये देखिए ये एलईडी बैकलाइट इसमें ऑन हो चुकी है, मतलब ये भी चीज़ें आपको मिल रही हैं। और इसको आप चाहें तो यहीं से बंद कर सकते हैं, यहाँ से आप इसको बंद कर देंगे। यहाँ पर भाई देखेंगे सेवन अल्टस, ये शिमानो का सेवन स्पीड अल्टस गियर आपको मिलता है, one two three four five six seven ये मिल जाता है। इधर आप देखेंगे मैकेनिकल डिस्क ब्रेक आपको इसमें मिल जाती हैं। और साइड स्टैंड का आप सिस्टम देखेंगे। एक चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा कि बहुत ही प्रीमियम है ये, इसके क्रैंक हर एक चीज़ की फिटिंग आप देखेंगे बहुत ज़बरदस्त है। और इसी समय मैं आपको दिखा दूं कि ये जो बैटरी है ये रिमूव कैसे होती है, ये चीज़ आपके लिए देखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो इधर आ जाओ, ये बैटरी रिमूव कैसे होती है, इसको मैं ऐसे ओपन करूँगा और फिर इसको ऐसे निकाल लूँगा। ये देखिए ये रिमूव हो गई। इतना इजी टू यूज है कि ये कोई भी बच्चा इसको आराम से उपयोग कर सकते हैं। और इसको रिमूव करने के बाद आप इसको ले जाकर अपने रूम पर चार्ज कर सकते हैं। और हाँ, एक चीज़ मैं आपको अभी दिखा देता हूँ कि यहाँ पर आप देखेंगे एक बटन यहाँ पर बनी हुई है, EMotorad की ब्रांडिंग है, एक बटन यहाँ पर है और चार्जिंग के लिए यहाँ पर भी आपको मिल जाती है। देखिए यहाँ पर आपको चार्जिंग के लिए मिल जाती है, आप अपने घर पर भी ले जाकर चार्ज कर सकते हैं। और हाँ, इसको फिट करना, हाँ एक चीज़ तो रह गई, अगर आप अपने घर पे चार्ज कर रहे हैं तो कैसे ये आप जानेंगे कि ये कितना चार्ज हुई है। यहाँ पर आप देख लें, ये देखा ये इसमें स्टेटस सिंबल है, यहाँ बटन को प्रेस करेंगे तो ये पता चलेगा कि आपकी बैटरी कितना चार्ज है। और हाँ, इसको लगाना कितना आसान है, कोई भी बच्चा इसको इंस्टॉल कर सकता है। आराम से इसको रखना है ऐसे, ये हो गई, और ये, ये ऐसे लॉक कर देना है, कोई निकाल भी नहीं सकता है। तो इतनी ज़बरदस्त फिटिंग है कि अब आप खुद सोच सकते हैं। अब यहाँ पर एक बार मैं इसको ऑन करके आपको दिखा देता हूँ, भाई दिखाना, जिससे आपको लगे कि जैसे बैटरी हम मैंने रिमूव की है तो यहाँ से मैं देख लेता हूँ ऑन है कि नहीं है। यहाँ से ऑन है और यहाँ पर आप देखेंगे तुरंत ये ऑन हो गई। तो मतलब लगाना निकालना कितना आसान है, आप खुद इसमें जान सकते हैं और देख सकते हैं। अभी एक चीज़ रह गई है इसमें, इसमें आप देखेंगे जैसे इसकी सीट भी रिमूवेबल आपको मिलती है। मैं इसको रिमूव करता हूँ और हाइट अपने आप अपने हिसाब से आप एडजस्ट कर सकते हैं। ये देखिए, ये इसकी सीट भी रिमूवेबल है, आप इसको रिमूव करके हाइट इसकी एडजस्ट कर सकते हैं, फिर उसके बाद इसको लगा सकते हैं। यहाँ पर मैं आपको बता दूँ कि इस साइकिल की कुछ चीज़ें बहुत ज़बरदस्त हैं, जैसे कि बैटरी रिमूव कर सकते हैं। अगर आप ये पहिए में देखेंगे तो ये जो क्लैंप लगी हुई है, आप इसके फ्रंट व्हील को भी रिमूव करके तुरंत लगा सकते हैं, कोई टूल की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और जब आप इसको मंगवाएंगे ऐसे बॉक्स में ये आएगी कि मतलब आपका दिल खुश हो जाएगा और किसी को बुलाना नहीं पड़ेगा, अपने आप ये फिट हो जाएगी। और एक चीज़ मैं आपको और दिखा देता हूँ, यहाँ पर आप देखेंगे जैसे ये तो जैसे ये ग्रिप हैं जिन पर आपको जिनको आप पकड़ेंगे, और यहाँ पर आपको मिलता है ये थ्रोटल जिससे आप इसको चलाएंगे। अभी बात आती है कि भैया चलेगी कितना है, मतलब चलती कितना है भाई, तो ये चलती है भाई 50 किलोमीटर विथ पैडल असिस्ट, और अगर आप सिर्फ थ्रोटल से चलाएंगे तो ये 40 किलोमीटर चल जाएगी। अब पैडल असिस्ट क्या होता है उसका मैं आपको लाइव डेमो दिखा देता हूँ। मैं इसको ऑन करता हूँ और ऑन करने के बाद मैं आपको दिखाऊंगा। ये मैं ऑन कर लेता हूँ यहाँ से। ऑन करने के बाद इधर दिखाना भाई ज़रा, मोड में दिखा देता हूँ। मैं यहाँ पर मोड दिखाऊँगा तो यहाँ पर आप देखेंगे one two three four five, five mode में लगा लेता हूँ। अब पैडल असिस्ट का मतलब ये होता है कि जैसे ही मैं पैडल पर पैर रखूँगा और जैसे ही पैडल को घुमाऊंगा इसका मोटर एक्टिवेट हो जाएगा, और मोटर एक्टिवेट होने के साथ इसमें पावर मिलने लगेगी। तो मुझे जैसे पैडल लगाने में कोई भी ज़्यादा कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, बहुत ही स्मूथ चलने लगती है, मतलब वो पूरी बैटरी से ही चलने लगती है। मैं दिखाता हूँ आपको, अभी मैंने पाँच मोड लगा लिए हैं।
जैसे ही आप पैडल घुमाएंगे आपकी साइकिल चलने लगेगी। तो ये है इसका टेक्नोलॉजी। अभी आप एक चीज़ और देखो, इसमें जो मोटर ये लगी हुई है 250 वाट की, इसमें आपको 36 वोल्ट 250 वाट की मोटर की प्रीमियम ये लगी हुई है मोटर इसमें। और इसकी जो बैटरी लगी हुई है 10.2 एएच की बैटरी लगी हुई है। अभी आते हैं हम वारंटी की बात कि वारंटी क्या मिलेगी। तो देखो, बैटरी की मिलेगी 2 साल की, इस फ्रेम की मिलेगी एल्युमिनियम एलॉय वाले आपको फ्रेम फ्रेम मिलते हैं जो कि फुल परफॉर्मेंस आपको देते हैं, इसकी लाइफ टाइम वारंटी मिलेगी। और इस मोटर की मिलेगी 1 साल। बाकी जो इलेक्ट्रॉनिक पार्ट है जैसे चार्जर और ये सारी चीज़ें, इनकी मिलेगी 6 मंथ। अभी प्राइस की बात करते हैं, सैंतीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये इसकी फेस्टिव में ऑफर में प्राइस चल रही है। और इसके अलावा जैसे अगर आप इसको नॉन फेस्टिव ऑफर में लेते हैं तो लगभग चौवालीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये की ये मिल जाएगी। बाकी चार्ज कितने देर में होगी, 4 से 5 घंटे में ये फुल चार्ज हो जाएगी। अभी बात करेंगे इसकी लाइट की, तो मैं नाइट ड्राइव की एक सीन लगा दूंगा, वहाँ पर भी आप देख लेंगे कि कैसे ये चलती है और कितनी रोशनी आपको इसमें मिल जाती है, वो सारी चीज़ें आप इसकी वीडियो में देख सकते हैं। फिलहाल मैं आपको बताऊँ तो 2 दिन से मैं इसकी वीडियो बना रहा हूँ क्योंकि कुछ प्रॉब्लम हो जाती है जिसकी वजह से नहीं बन पाती है। तो भाई भाई मैंने इसको, मैं जैसे रोज़ इसको लगभग 50 किलोमीटर चलाता हूँ और मैंने अपने लाइफ में कभी सोचा नहीं था कि मैं किसी साइकिल को 50 किलोमीटर चलाऊंगा, क्योंकि जैसे नॉर्मल जब मैं छोटा था तब मैं ये किसी भी साइकिल को चलाता था जो ई साइकिल नहीं थी, तो उसमें क्या था कि मुझे बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती थी। लेकिन आज ऐसा ज़माना, इस टेक्नोलॉजी का ऐसा युग आ गया है कि साइकिल चलाना इतना आसान हो गया कि जितना आप मोटरसाइकिल स्कूटर नहीं चलाते उतने में आप साइकिल चला सकते हैं। चलते समय बहुत ज़्यादा स्मूथ रहती है। मैंने खुद इसको खुद चला कर देखा है, 50-50 किलोमीटर पर डे मैं चलाता हूँ, क्योंकि मैं मुझे वीडियो बनाने के लिए लगभग 20 किलोमीटर अपने घर से दूर जाना पड़ता है, तब मैं वीडियो को बना पाता हूँ। तो इतनी सारी चीज़ें करने के बाद मैं आपको बता रहा हूँ कि ये गजब का प्रोडक्ट है। अगर आप इसको चला कर देखेंगे तो आपका दिल खुश हो जाएगा। ये है टेक्नोलॉजी का नया युग। बाकी अगर आप इसको मंगवाना चाहते हैं तो EMotorad की वेबसाइट का मैं लिंक दे दूंगा, आप वहां से मंगवा सकते हैं और आएगा तो आप खुद इसको फिट कर सकते हैं। और ये एक प्रीमियम साइकिल है, पहले आपको समझना है, ये रेंज भी देती है, अच्छी चलती भी है, सारी चीज़ें आपको मिल जाती हैं। सारी चीज़ें मैंने क्लियर कर दी हैं, वारंटी से लेकर प्राइस से लेकर रेंज से लेकर चार्जिंग तक सब कुछ, और फीचर्स भी मैंने आपको बता दिए। कैसी लगी ये साइकिल आप अपनी राय जरूर दें। वीडियो पसंद आई हो please like share subscribe follow जरूर करें। धन्यवाद।